नवश्कार आप सभी का बहुत स्वागत आज के इस वीडियो में आपकी खाफ पेसकस के साथ इस वीडियो में हम लाएं हैं मेव राशी फल को 31 अगस्त की बात चल रही है दोस्तों कैसा होगा दिन आए वीडियो में विश्टार से जानते हैं आपको बता दूँ दिन कुछ खाफ नहीं होने वाला है गणेव जी की क्रपा से आज का दिन मेव राश के लोगों के लिए बैपारी कारियों में धन संबंधी परिशानियों को दर्फाने वाला रहेगा कार छेतर पर काम धन्दे से संबंधित कारियों में कोई न कोई परिशानी पैसों से संबंधित चलती रहेगी साथ ही आज आप अपनी चतुराईयों से कारियों में सफलता हांसिल करेंगे में फराशिवाले आज की फिर परपार्टी के पास पैफ़ा फशने काराण मांसिक तनाव हो फकता है उधारी के जरिये बैपार बढ़ाने का अगर विचार कर रहे हैं तो थोड़ा फतर्क हो जाएं नवकरी पेफ़ा वर्ग कर्मिचारियों को फलाए है कि नगद लेंदेन वाले कारे में फतर्कता बरती वरना परिशानियों का सामना करना पढ़ सकता है पारिवारी छीवन की बात करें तो घर पारिवार में किसी पुरानी बात को लेकर लोग एक दूफरे पर तंज कफ रहते हैं जिसके चलते घर पारिवार की फदेश्यों में बहेंसों फक्ती हैं आपको फलाय है कि आज अपनी वाड़ी पर थोड़ा फ़ियम रखें और कड़बे बोल बोलने फे बचें वाड़ी में बगध़ता लाने फे आज बहुत ही मुफ्किल आसान हो जाएगी आईए आज की फेहद की बात करते हैं आज आपकी फेहद गरदन में दर्द फंबंधी परिशानी देखे जाफकती है धी मिंगत फे गरदन फे जुड़े बयाम करना लाबकारी देखा जाएगा शमश्या जादा बढ़ने पर डॉक्टर से फलाज जरूर ले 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 आईए जानते हैं आज में फ्राशी का उपाय क्या है दोस्तों गणेव चदूर्थी के अपसर पर आज भगमान गणेव को मूदी के लड़ू अर्पित करें आपका दिन बहतर बना रहेगा और आप गणेव जी की पूजा अर्चना करें उससे आपको खुसाली मिलेगी